मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने एक एजेंसी का नाम जरूर सुना होगा, विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में, जिसे आप, आप लोग शॉर्ट में डब्ल्यू एच ओ भी कह देते हैं, या फिर आप लोगों को इंग्लिश में उसे World Health Organization भी कह देते हैं। इसने क्या कहा है कोरोना को लेकर, उसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। पहले इसके आप लोग इसके बारे में, विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लीजिए। तो याद रखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना इस उद्देश्य से की गई कि ये दुनिया भर में स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की देखभाल कर सके, ठीक है। और इसके अगर हम लोग संग मुख्यालय की बात करें तो ये हमारी प्यारी पृथ्वी, इसमें आप देखेंगे एशिया में ये हमारा प्यारा भारत, और भारत के आप पड़ोसियों की बात करें तो ये श्रीलंका हो गया, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये सभी आपके क्या हैं, पड़ोसी हैं, ठीक है। यहाँ से आप लोग जाएंगे स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड में आप लोगों को देखने को मिलेगा जेनेवा। देखिए ये है स्विट्जरलैंड यूरोप में, ठीक है। और ये आपको देखने को मिलेगा जेने, जेनेवा, ठीक है। और स्वास्थ्य जो World Health Organization, जिसे आप लोग विश्व स्वास्थ्य संगठन कहते हैं, इसकी स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। इसीलिए आप जानते हैं कि सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस भी आप लोग मनाते हैं, ठीक है। और एक बात और याद रखिए, मेरा उद्देश्य ये कोई आर्टिकल बताकर आपको डराना नहीं है। मेरा उद्देश्य इतना है कि आप लोग जागरूक रहिए। आप लोगों ने, हमने, आपने जो एक तरह से लापरवाही बरती है, लापरवाही की है, उसी का परिणाम आज आप लोगों के सामने है। पहली लहर आई हुई थी, हम लोगों ने मास्क लगाना छोड़ दिया, पूरी एक तरह से जो हदें थी वो पार करते गए, उसी का परिणाम आप सामने आ भी चुका है। नेताओं के बारे में कोई बात ही मत करना तो अच्छी बात है। अब वो नेता आपके नहीं रहे जो आज़ादी के पहले थे कि आप लोगों के लिए जिया करते थे। आपका एक तरह से फ़ायदा पहुंचाना ही उनका मेन उद्देश्य हुआ करता था, लेकिन आज के नेता बिल्कुल अलग हैं, ठीक है, आप भी जानते हैं बेहतर। तो डब्ल्यू एच ओ ने क्या कहा है कि भारत की स्थिति दिल तोड़ने वाली है, क्योंकि आप देख रहे हैं दुनिया में सबसे ज़्यादा एक तरह से डेथ भी हमारे यहाँ हो रही है, और आपने ये भी देखा है कि सबसे ज़्यादा केस भी हमारे यहाँ ही आ रहे हैं, ठीक है। और दुनिया भी काफ़ी एक तरह से हमारी मदद भी कर रहे हैं। कई देश, आपने अमेरिका ले लीजिए या फिर ऑस्ट्रेलिया ले लीजिए, जापान ले लीजिए, यूएई ले लीजिए, सभी देश लगभग आपकी मदद कर रहे हैं। लेकिन इसमें आप लोग देखेंगे तो भारत में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के कारण पैदा हुई स्थिति ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी चिंता बढ़ा दी है। और इसी का परिणाम है कि आपने देखा है कई अंतर्राष्ट्रीय हवाई यात्राएं भी रोक दी हैं कई देशों ने, यानी कि हमारे यहाँ से लोग वहाँ नहीं जा सकते हैं अब।
समझ रहे हैं आप लोग, कोरोना को ध्यान में रखते हुए एक तरह से भारत की स्थिति को देखते हुए विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने गंभीर चिंता जताई है और हाल में अपने एक बयान में संगठन के प्रमुख दोष अदहानोम ग्रेबेसस ने भारत की मौजूदा स्थिति को हृदय विदारक बताया है। ग्रेबेसस ने कहा है कि भारत की स्थिति अब काफ़ी नाजुक हो गई है और ये तो आप भी जान रहे होंगे, मुझे लगता है अगर आप न्यूज़पेपरों से जुड़े हुए हैं और न्यूज़ देखते रहते हैं तो स्थिति तो आपके भी सामने है कि आपने देखा है कि अगर ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है, बेड की व्यवस्था नहीं हो पा रही है, आप कितनी भयानक स्थिति है इससे कोई छूटा नहीं है, सब कोई परिचित है और इसमें डराने वाली कोई बात भी नहीं है। जो स्वास्थ्य संगठन कह रहा है उसी बात को मैं बता रहा हूँ। हम किसी बुरी स्थिति के लिए कहते हैं कि यह हृदय विदारक है। आप समझ रहे हैं कि कब बोलते हैं हम लोग इस तरह की बात की हृदय, ये स्थिति बहुत हृदय विदारक है या दिल तोड़ने वाली है। जब आप सोचिए कि उस स्थिति एक तरह से बहुत खराब हो चुकी हो, ठीक है, लेकिन भारत की स्थिति आज इससे भी बुरी है और उन्होंने कहा है कि कई देशों को अभी भी कोरोना के गंभीर संकट का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन भारत में स्थिति दिल तोड़ने वाली है। ग्रेबेसस ने कहा है कि संकट में से निपटने में भारत की मदद के लिए डब्ल्यू एच ओ ने दो हज़ार से अधिक कर्मी तैनात किए हैं और वे टीकाकरण समेत विभिन्न कार्यक्रमों में भारतीय अधिकारियों की मदद कर रहे हैं। तो ये पूरी स्थिति बनी हुई है। अभी भी बोल रहा हूँ कि आप अपने घर में रहिए और बंद होकर रहिए, कम से कम पूरी सेफ्टी रखिए, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि एक परिवार पर क्या बीतती है जब एक परिवार का कोई मेंबर जाता है। और आप ये भी जानते हैं कि एक अगर परिवार के किसी मेंबर को हो रहा है कोरोना तो पूरे परिवार में फैलने के निन्यानवे परसेंट तक चांस बढ़ जाते हैं, क्योंकि हम लोग किस तरह से रहते हैं आप सभी जानते हैं। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि हॉस्पिटल जाने की कोई ज़रूरत ही ना पड़े, उससे पहले ही आप लोग सुरक्षित रहिए, ठीक है, क्योंकि हॉस्पिटल में जाना आप लोग समझ रहे हैं क्या स्थिति बनी हुई है। और आप देखिए कि टीका भी लगना शुरू हो जाएंगे तो लगवाते रहिए, वैक्सीनेशन करवा लीजिए, सबको एक तारीख से आपके सभी लोगों के लिए उपलब्ध रहेंगे, ठीक है। और अपना ध्यान रखिए अभी हर हाल में।